तो फ्रेंड्स फाइनली हमारे जो ओला केप जो हमने बुक करा था वो आ चुका है हमने अपने सारे लगेज जो है लोड कर दिया है अब चलते हैं इस एकसाइटमेंट जर्नी की और कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह गुर्गाओं की बहुत ही फैमर्ज जगा है इसे साइबर सिटी के नाम से जाना जाता है और इसे छोटा दुगए भी कहते हैं यहां पर जो है मल्टी नेशनल कंपनिया उनके कॉल सेंटर्स और आफिसस वगारा है यहां पर इस सारे जो है डियलफ के बिल्डिंग्स है तो हम लोग कुछी देर में आब हाइवे नंबर फोटी एट पे पहुंचने वाले हैं तो फाइनली हम लोग जो है डेली हर्याना के बोर्टर पे पहुंच गए हैं आप देच सकते हैं यह टॉल अब हम दिल्ली में अंटर कर चुके हैं आप देख सकते हैं बहुत ही खुप्सूरत सब ब्रीच यहां के रोड्स वगारे काफी नीटन क्लीन है फ्रेंट्स अगर आपको वीडियो अच्छे लग रही हो तो लाइक चरूर करें और चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भुलें तो फाइनली हम लोग अब आनन ग्याद पहुंचने ही वाले हैं अभी हम लोग अक्सर धाम पहुंच चुते हैं देख सकते हैं यह सारे नजारे प्रेंट्स यहां का व्यू देखो काफी काफी सुन्दर और देखने लाएगा उपर मैट्रो नीचे रोड्स जो अब हम लोग अनन ग्यार वेलवे स्टेशन की वह बढ़ रहे हैं हम लोग पाइनली जोए अनन ग्यार पहुंच चुते हैं जो आपको इस्टेशन स्टेशन की अनन ग्यार ग्यारे जो अनन ग्यार लोग वेलवे लग्यार अनन ग्यार को लुट ख़। यह हमारे इंडियन फ्लैग लहराता हुआ कितना खुब सूरत है अब हम लोग रेल्वे स्टेशन की और अंदर की और बढ़ रहे हैं और आपको दिखाते हैं अंदर का पूरा व्यू बने रही है हमारे साथ के तो प्रेंट्स हम लोग अंदर आ चुके हैं पहले मैं आपको ट्रेन का जो सेड्ल जो है जहां पर दिखाया जाता है ऊब तो हहां पर सबीह ट्रेणों का जो टांटेवल शेपर जिसका ятель जो स्वोउत होता हरो हो यहां पर लिग दिया जाता है आपर देख कि यह वेटिंग होल यहां पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी दिया हुआ यहां पर यात्रियों के जिसके ट्रेन दो तीन घंटे लेट है आप यहां पर आप आके अराम से रेस्ट कर सकते हैं कि यहां पर नोन एसी एसी वेटिंग हॉल भी है और काफी अच्छे फैसिलिटी और साफ सपाई यहां पर देखने को मिला कुछ लोग यहां रेस्ट कर रहे हैं कुछ लोग नीचे भी रेस्ट कर रहे हैं आप यहां आप यहां पर नोन एसी एसी नीचे भी कुछ लोग वेट कर रहे हैं आप चाहें तो नीचे भी वेट कर सकते आहिए प्रेस्ट कर सकते हैं और यह नोन है यह पर आगे आपको दिखाए देगा एसी ठीं हले अब यह दूडू से आप बाहर कि नजारा अब हम लोग प्लेट्फॉर्म की और अंदर की और बढ़ रहे हैं तो फ्रेंट्स यहां पर एक ट्रेन लगे हुए जो कि आनन ज्यार से मौव के लिए जाती है तो फ्रेंट्स आप लोगो को मैं दिखाये हैं तिकट काउंटर जहां से टिकट आप ले सकते हैं तो फ्रेंट्स यह है किकट काउंडर आपको लोजी कहीं पेल जाएगा यहां से आप प्लेट्फॉर्म टिकट जनरल टिकट और कोसा भी टिकट आप नहीं से ले सकते हैं अगर आपको एक प्लेट्फॉर्म से दूसर प्लेट्फॉर्म पे जाना है तो आप अंडिस अंडर्पास का यूज़ कर सकते हैं ऊपर से किसी भी परकार का कोई ब्रीज नहीं बनाया गया है अनन बिहार के लिए अनन बिहार के रेल्वे स्टिशन पे कोई भी ओवर घ्रीज कि नहीं बनाया गया है अगर आपको एक प्ल PayPal से दूसरे platformë पर जाना है तो आपको अम इस повтор अगर आपके बस लगए तो आप से जा सकते हैं अगर आप सिंगल हैं तो आप इस प्लेट्फॉर्म पर पहुंच चुके हैं इस अनम् दुहार टर्मिनल का इंटर्मिनल अडिया अब जिख सकते हैं आप अनगार ने अपके परियों इतो आग्राइस काट गाले के इंड पारों तो फ्रेंट्स हम लोग जो है फानली आपने ट्रेंड में बोर्ट कर चुके हैं हमारी जो ट्रेंड है इस्टेशन से निकल चुकी है तो यह है ट्रेंड का इंडार्ना हमार एसी पर खोट आपके दिखाते हैं यह है ट्रेंड आप देख सकते हैं सब लोग अपने अपने सीज़ को बैठे जाए है इतना सांडी हम लोग 5600 किलो मिंदर का समर लगवग पार का चुके हैं इस वक्त हम लोग हैं कानपूर में प्रेंड सुबह सुबह हम लोग इस वक्त दानापूर पहुंची के हैं दानापूर रेलवे स्टेशन क्रोस करता हुआ अभवाल यू पहुआ लोगा कितासरे हां यूचlles लोग लोग स Northern अजय हुआ है झाल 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 प्रेंच यह है क्यों ब्रीच आप देख सकते हैं यह जो ब्रीच है जिसको पर से ट्रेंग बिगर रही है यह नया भी बनाया गया है और सामने आप देख सकते हैं यह जो बहुत बुराना द्रीच हो चुकाता है तो इसमें से कुछ से ब्लो एको इसमें इस्तिमाल कर लिया गया है जो इस्तिमाल करने के लायक था तो फाइनली हम लोग जो है अपने डेस्टिनेशन तक पहुंच चुके हैं तो आपको यह वीड आपको में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाग मिलते हैं नेक्स वीटी एंगा थैंक्स फॉर वाचिए